Article 25 of the Constitution of 1973, which provides equality of citizens. मैं इसकी जैसे प्रोवाइडेड है, ये फंडामेंटल राइट है और इसको इसी तौर से आपके सामने पहले पढ़ देता हूँ, फिर इस पर डिटेल बात करते हैं। Article 25 sub clause 1, all citizens are equal before law and are entitled to equal protection of law. Sub clause 2, there shall be no discrimination on the basis of sex. Subclass 3, nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for the protection of women and children. यानी तमाम शहरी कानून के सामने बराबर हैं और एक जैसे बराबर कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के हकदार हैं, एंटाइटल्ड हैं। सब क्लास टू, सेक्स की बुनियाद पर यानी जेंडर की बुनियाद पर, जिन्स की बुनियाद पर, यानी औरत है मर्द है क्या है, कतन कोई इम्तियाजी सलूक नहीं होगा। Article three, article sub clause three of article 25, ये आर्टिकल रियासत को नहीं रोकेगा औरतों या बच्चों के लिए कोई स्पेशल प्रोविजन बनाने में, बनाने से। हमारा आर्टिकल 25 एनालॉगस है, मिलता जुलता है, मुशाबे है Article 7 of the Declaration of Human Rights से, आयर के कॉन्स्टिट्यूशन की सेक्शन 43 सब क्लास 1 से, आर्टिकल 14 of the Constitution of India से, Article 5 of the Constitution of Pakistan 1956 से और Article 15 of the Constitution of Pakistan 1962 से। Equality of citizens, इससे मुराद मसावात, बराबरी, लेकिन it can not be in mathematical exactitude.
इसकी इस मैथमेटिकल टर्म्स में नहीं हो सकती, बल्कि मसावत कैसे होगी? Equality amongst equals, equality between the persons on the same, placed on the same footing must be treated alike. एक जैसे हालात में लोग, एक जैसे प्लेस्ड लोग, एक जैसे कैलिबर के लोग, काबिलियत के लोग, उनसे इक्वल जस्टिस, इक्वल ट्रीटमेंट होना है। ये इक्वालिटी, मसावत का कतन ये मकसद नहीं है कि जी मसावत है सब बराबर है। मिसाल के तौर पर एक अनपढ़ शख्स है, वो कहे जी मैं बराबर हूं और ये पीएचडी है, मुझे इसके बराबर मुराद दें, नहीं। अनपढ़ को अनपढ़ों के बराबर जो है वो उसको मुराद मिलेगी। पीएचडी को पीएचडी के बराबर जो प्रिविलेजेस, फैसिलिटीज हैं, राइट्स हैं, जो लॉ का ट्रीटमेंट है वो मिलेगा। यानी जो इंटेलिजिबल डिफरेंशिएशन है, क्लासिफिकेशन है, वो इस बुनियाद पे रियासत करती है इस आर्टिकल के तहत, क्योंकि ये मैथमेटिकली तो फिजिकली पॉसिबल ही नहीं है। आर्टिकल 25 ये गारंटी करता है कि किसी पर्सन या क्लास ऑफ पर्सन्स को shall not be denied the same protection of law. ये गारंटी है कि हर शख्स को कानून तहफ़्फ़ुज़ देगा, which is enjoyed by the other person, जो दीगर लोग एंजॉय कर रहे हैं, और class of persons under the same circumstances, एक जैसे हालात के तहत पर। अब अगर किसी शख्स ने जुर्म किया तो उसी जैसा जुर्म जो दूसरा किया है तो कानून ने बराबर इक्वल ट्रीटमेंट करनी है और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी बराबर देना है सबको। The conception of equality before law does not involve the idea of absolute equality, which is physically impossible. बल्कि इसका मकसद ये है कि बगैर किसी नस्ली इम्तियाज, कौमियत के इम्तियाज, पैदाइश के लिहाज से इम्तियाज, कि ये जी बड़ा आदमी है तो इसको छोड़ दें, ये सरदार है, खान है, अवान है, ये इसके इस बुनियाद, ये इस तरह की कोई तफरीक, कोई मज़हब की बुनियाद पर, किसी और इलाकाई बुनियाद पर, किसी इज़म तअस्सुब की बुनियाद पर, इस तरह की कोई तफरीक नहीं की जा सकती।
आर्टिकल 25 गारंटी करता है that there should not be the denial of any special privileges. कोई खसूसी जो सहूलियात हैं, प्रिविलेजेस हैं, उनसे इनकार नहीं किया जाएगा बाय रीजन ऑफ वही रंग, नस्ल, अकीदा, कौमियत, इलाका वगैरह, इसकी बुनियाद पर कोई तफरीक, तमीज़, इम्तियाजी सलूक नहीं किया जाएगा। And also subjection of all citizens, all persons और all classes of persons to the ordinary law of land, सब मुल्की कानून के सामने बराबर है। Persons similarly situated or similarly placed under the similar circumstances are to be treated in the similar manner. Similarity of treatment is guaranteed by the Constitution. एक जैसे सलूक की आइन ने गारंटी दी है 25 आर्टिकल के जरिए, and not the identical treatment. Similar treatment होगा किन में? Persons placed under the same circumstances, persons on the same footing must be treated alike and not identical treatment. <clears throat> Among equals, law should be equal. जो बराबर के लोग हैं उनके साथ बराबर का कानून भी होगा। And should be equally administered, और एक जैसा कानून उन पे लगाया जाएगा। And that the like should be treated alike, इसको इस तरह भी कह लें, like should be treated alike. इन इन बातों पे दो रेफरेंस के तौर पर जजमेंट्स नोट फरमाएं। 1955 criminal law journal page 754 bracket में एफ एफ बी लिख लें। 2000 S C M R page 1956। Equal equality before law is a golden principle of Islam. When Hazrat Muhammad peace be upon him, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने एक बड़ा मारूफ वाक़या है, आप जानते हैं कि कुरैश का एक कोई बड़ा सरदार था, उस पर किसी जुर्म का इल्ज़ाम था तो उस पेश किया गया, तो बाकी जो सरदार थे they came forward and requested आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि ये बड़ा आदमी है, बड़ी रुसवाई हो जाएगी, बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, थोड़ी गुंजाइश पैदा करें। इस बात से आप खफा हुए।
और फरमाया कि लिसन, कसम है मुझे पैदा करने वाले की, जिसके कब्जा में मेरी जान है, अगर मेरी बेटी फातिमा बिनते मोहम्मद भी जो जुर्म करती तो उसको वही सजा मिलती जो एक दूसरे शख्स को मिलती। Here was a lesson loud and clear to the world कि कानून के सामने सब बराबर हैं। कॉमन लॉ ने भी यहीं से डराइव किया, दुनिया के दीगर कॉन्स्टिट्यूशंस ने भी यहीं से ड्रा किया। तो बेसिकली ये आर्टिकल इस्लाम के इसी सुनहरी असूल पर बेस्ड है कि equal treatment of law, equality before law. इस इस पॉइंट, इन बातों पे एक केस लॉ बतौर रेफरेंस नोट फरमाएं, 2000 पीएलसी ब्रैकेट में C S eight seven four. Rule of law और शख्सी आज़ादियां रूए रवां हैं किसी भी डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक स्टेट की, और कानून के सामने सब बराबर होना इस चीज को इंश्योर करता है। किसको? रूल ऑफ लॉ को। किसको? शख्सी आज़ादियां और इम्तियाजी सलीक सलूक का रोकना। इस इम्तियाजी सलूक को रोका जाएगा तो इंश्योर होगा रूल ऑफ लॉ। जो तरक्की पजीर या बैकवर्ड पसमानदा ममालिक होते हैं, वहां पे बुनियादी वजह बैकवर्डनेस की, पसमानदगी की, वसाइल की कमी नहीं होती, रूल ऑफ लॉ नहीं होता वहां पे, वहां पे इंसाफ नहीं होता। मिसाल के तौर पर आज पाकिस्तान के अंदर जो चीफ जस्टिस है, सो कॉल्ड काजी बेफैज ईसा, वो कहते हैं कि मेरी बीवी की एयरपोर्ट पे चेकिंग नहीं होगी। क्यों भाई? What she special quality or privilege she is entitled to? तो इस इस तरह की जो बातें होती हैं उनसे अनार्की फैलती है। आपको तो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस, आपको तो प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स, आपको तो प्रोटेक्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का आपने हल्फ उठाया हुआ है और आप खुद उसको वायलेट कर रहे हैं। आपने कानून की अमलदारी को, आइन के तहफ़्फ़ुज़ को, कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हलफ उठाया है, यू आर अंडर ओथ।
और जितनी इनकंसिस्टेंट, इनकोहिरेंट और मुअज़्ज़िज़ वकला के साथ जो उनका नारवा नामुनासिब रवैया है, देखें अमेरिका के एक सुप्रीम कोर्ट का जज है जिसकी दुनिया में खबर चली जिस दिन पहले दिन वो अदालत में बोला, आप यकीन माने सत्रह साल बाद तीन चार लफ्ज बोला वो जज। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि कानून का मुहावरा है, जजेस never speak, their judgment speak. और ये साहब जो हमारे हमारे पे नाजिल हैं वाया इसराइल, तो ये इनके देखें ये किसी को बात ही नहीं करने देते, तो ये इसकी नफी है रूल ऑफ लॉ की और नाइंसाफी की रूट काज है। ये काजी वाली बातें हटा के बाकियों पे रेफरेंस नोट फरमाए। International law and human rights के पेज थ्री डबल थ्री एट पर ये प्रोवाइडेड। डाइसी के मुताबिक इक्वालिटी बिफोर लॉ का मतलब है कि that nobody is above the law, कानून से ऊपर कोई नहीं है, सब कानून के सामने बराबर है। ख्वाह उस शख्स का क्या कोई ओहदा हो, कोई रुतबा हो, कोई मकाम हो, कुछ हो, but nobody is above the law. Jennings के बकौल equality before law means among equals laws should be equal and should be equally administered, बराबर उन पे लगाने चाहिए। That like should be treated alike, एक जैसों के साथ एक जैसा सलूक होना चाहिए बगैर किसी इम्तियाज के। क्या इम्तियाज हो सकता है? कोई नस्ली, मजहबी, लिसानी, इलाकाई या किसी भी तरह का इम्तियाज, कोई जेंडर का, जिन्स का, औरत है मर्द है, no no no, all are equal before law. Article 25 of the Constitution reasonable classification, एक अकली दर्जा बंदी की इजाजत देता है जिसके मुताबिक persons similarly placed are to be similarly treated. Classification arbitrary नहीं होनी चाहिए। अगर आर्बिट्रेरी होगी तो अदालत उसको अंडू कर देगी।
क्लासिफिकेशन रेशनल नेक्सस होनी चाहिए, यानी अकली जवाज़ के मुताबिक होनी चाहिए और इंटेलिजिबल डिफरेंशिएशन की बुनियाद पर की जानी चाहिए। इस पे चंद अहम मुकदमात नोट फरमाएं। 2005 SCMR page double four five, 2005 SCMR 1742, 2009 SCMR page 1034, PLD 1993 Supreme Court page 341, PLD 1975 Supreme Court page 506, PLD 1976 Supreme Court page 57, AIR 1951 Supreme Court 41 Indian Supreme Court है, PLD 1990 Supreme Court 295 and 899, 2007 SCMR page 410, 2011 SCMR page 848, 2000 SCMR 1956. And in the end of the lecture, सरदार और सरदारी निज़ाम, अवान हो, सरदार हो, खान हो, कोई हो, इस होने की बुनियाद पे कोई इम्तियाजी सलूक नहीं किया जा सकता आर्टिकल 25 की रोशनी में। और जो सरदार और सरदारी निज़ाम है, दैट हैज बीन अबॉलिश्ड, उसको तर्क कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, दैट इज वाइड बजरिया सिस्टम ऑफ सरदारी अबॉलिशन एक्ट 1976। इस पे एक जजमेंट भी नोट फरमा रहे हैं, PLD 2013 Balochistan page 14। Thank you very much.